जामताड़ा के Instagram टूल से सावधान। Instagram पर छाया जामताड़ा का जाल। वीडियो लाइक करें और पाएं करोड़ों। लाइक किया तो गवा देंगे सारे पैसे। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ प्रिया बिष्ट। Instagram अब सिर्फ फन का जरिया नहीं रह गया है, बल्कि इसके जरिए पैसों का लेन देन हो रहा है। और आजकल तो social media का इतना ट्रेंड चल रहा है कि हर कोई इन्फ्लुएंसर बनना चाहता है और कोलैबोरेशन करने के ढेर सारे पैसे कमाना चाहता है और बहुत से लोगों को social media साइट से मोटी कमाई भी हो रही है। इसी वजह के चलते अब डिजिटल लूट भी बढ़ने लगी है और इस डिजिटल लूट में एक नए लुटेरे का नाम सामने आया है। अपने काम को अंजाम देने के लिए अब social media से जुड़ चुका है Jamtara gang. Instagram पर Jamtara गैंग ने ऐसे वीडियो अपलोड किए हैं जिनका मकसद है लोगों को फंसाना। आमतौर पर आप Instagram में कई तरह के वीडियो और फोटो लाइक करते हैं। आपको जो भी वीडियो या फोटो पसंद आता है आप उस पर कमेंट भी करते हैं, लेकिन गलती से भी Jamtara गैंग के वीडियो को लाइक ना करें। आज इसी गैंग के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कैसे ये गैंग फंसाता है जाल में। यहाँ पॉकेटमारों से सावधान रहें। बस स्टैंड और कुछ रेलवे स्टेशन पर इस तरह के बोर्ड अक्सर देखने को मिलते हैं। ऐसा ही कुछ अब इंटरनेट पर हो रहा है। यहाँ आपको कहीं भी स्कैमर से सावधान रहे लिखा नहीं मिलेगा, लेकिन आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। स्कैमर्स तरह तरह से लोगों को ठगते रहते हैं, जहां Instagram और फेसबुक आज के युवाओं की सबसे बड़ी ज़रूरत बन गई है। यंगस्टर जितना टाइम अपने दोस्तों और परिवार के साथ नहीं बिताते, उससे ज़्यादा टाइम Instagram और दूसरी सोशल साइट को देते हैं। स्कूल हो या कॉलेज या फिर ऑफिस, Instagram हैंडल हमेशा इस्तेमाल होता है। आजकल तो यंगस्टर के साथ साथ बुजुर्गों को भी social media की ज़िंदगी का भूत चढ़ गया है। कैजुअल के साथ साथ यहाँ तक अब इस सोशल साइट पर फॉर्मल ग्रुप भी बनने लगे हैं। कुल मिलाकर फन और काम दोनों के लिए सोशल साइट अहम हो गई है और इसी सब की खबर रखते हुए चोर Instagram के क्रेज का फायदा उठाते हैं। Instagram और स्मार्टफोन के ज़माने में ऑनलाइन ठगी का खतरा दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। स्कैमर्स नए नए तरीके से लोगों से Fraud कर रहे हैं, कभी व्हाट्सएप मैसेज के जरिए तो कभी किसी रिश्तेदार के नाम पर। वहीं Jamtara गैंग ने social media को ही अपना नया ठिकाना बना लिया है। Jamtara गैंग ने ऐसा जाल बुना है कि आम आदमी ना चाहते हुए भी Instagram पर फंसता जा रहा है और लाखों रुपए गंवा रहा है। ऐसी ही कई मामले हाल ही में सामने आए, जिसे Money For Like scam कहते हैं। वैसे तो स्कैम का ये तरीका नया नहीं है, लेकिन ऐसे हाल ही में कई केस देखने को मिले हैं।
जामताड़ा से सावधान, वीडियो लाइक करने पर काम तमाम। अगर आप भी Instagram यूजर हैं तो ये खबर आपके होश उड़ा देगी। Instagram पर जामताड़ा गैंग ने ऐसे वीडियो अपलोड किए हैं जिनका मकसद है लोगों को फंसाकर लूटना। Instagram पर आपने कई वीडियो लाइक करे होंगे, लेकिन जामताड़ा गैंग के उन वीडियो से सावधान रहें जो आपको लूट सकते हैं। गलती से भी इस गैंग के वीडियो को लाइक ना करें। अब तक जामताड़ा गैंग के लोग पूरे देश में फैल चुके हैं। जामताड़ा की कई नई ब्रांचें भी खुल चुकी हैं, जहां धड़ल्ले से ऐसे लोगों को तैयार किया जा रहा है जो डिजिटल लूट में माहिर हो। ऐसी ही एक विंग जो Instagram Fraud के लिए तैयार की जा रही है। देश के अलग-अलग कोनों में ये गैंग बनाकर बैठे हुए हैं। Instagram पर ये लोग वीडियो को लाइक करने का ऑफर देते हैं। ऑफर क्या, एक चाल चलते हैं। ये कहते हैं कि अगर आप इनके बताए वीडियो को लाइक करेंगे तो ये आपको हर वीडियो को लाइक करने के पैसे देंगे। ये सुनकर क्या आपको लग रहा है कि ये आपके साथ भी हुआ है? ये स्कैम आजकल सबके साथ हो रहा है। इस गैंग के लोग social media site Facebook, WhatsApp, Insta पर आपको कांटेक्ट करते हैं और कहते हैं कि वीडियो को लाइक करने के पैसे देंगे। अब आप खुद ही सोचिए वीडियो को लाइक करने में कितना वक्त लगता है। आम आदमी बस इनके जाल में इसी तरह फंस जाता है। हाल ही के दिनों में ऐसे ही मैसेज कई लोगों के पास आए हैं। उनमें से आप भी एक होंगे या फिर आपका कोई करीबी। एक लाइक की कीमत एक करोड़। राजस्थान में गैंग का हुआ भंडाफोड़। ये कहते हैं कि हर लाइक पर आपके अकाउंट में पचास रुपए आएंगे। जितने ज्यादा लाइक करेंगे उतने ज्यादा पैसे। लोगों को लगता है कि ये तो बहुत आसान काम है। शुरू शुरू में ये लाइक करने पर पैसे भी देते हैं। लोगों का भरोसा बढ़ जाता है और इनका आधे से ज्यादा काम हो जाता है। फिर ये उसी भरोसे का फायदा उठाते हैं और फिर ये फोन करके बताते हैं कि अगले टास्क में और ज़्यादा पैसे मिलेंगे, लेकिन उस टास्क के लिए ये कुछ इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। वहीं ये झांसा देने में इतने माहिर होते हैं कि पढ़े लिखे लोग भी इनकी बातों में आ ही जाते हैं। बस एक बार इनके अकाउंट में पैसा आ जाए तो उसी अकाउंट को हैक कर तरीके से खाली कर देते हैं। कमाई होती है कुछ हजारों की और ये ठग लेते हैं लाखों करोड़ों। ये लोगों को फंसाने के लिए ही पहले उन्हें लाइक करने का पैसा देते हैं, जिससे इंसान का लालच बढ़े और वो पैसे के लालच में अंधा होकर इनके झांसे में आ जाए। ऐसे कई मामले हाल ही में सामने आए, जिसमें एक मामले में राजस्थान के जयपुर में Instagram Fraud करने वाले एक व्यक्ति का भंडाफोड़ हुआ। वो पूरा ग्रुप था जिसमें पुलिस ने इस गैंग के सात लोगों को गिरफ्तार किया है। ये गैंग ऐसे ही Instagram लाइक करवाने के नाम पर करोड़ों रुपए ठग चुका था। एक मई को दीपक शर्मा नाम के व्यक्ति के व्हाट्सएप पर एक मैसेज आया इसमें social media पर तीन से पाँच हजार रुपए रोज कमाने का ऑफर दिया गया था। दीपक को बताया गया कि उसके Instagram पर एक टास्क पूरा करना है। Instagram पर वीडियो को लाइक करने पर 50 से 100 रुपए मिलेंगे और फिर एक के बाद एक नए टास्क दिए गए जिसमें कमाई बढ़ती जाएगी। दीपक इन जालसाजों के चक्कर में आ गया और उन्होंने एक करोड़ रुपए गंवा दिए। पुलिस में शिकायत दर्ज की, जिसके बाद इस गैंग का खुलासा हुआ। वहीं दूसरा Fraud एक रिटायर्ड आर्मी पर्सन के साथ हुआ है, जिन्होंने स्कैम में फंसकर एक करोड़ रुपए गंवा दिए। दरअसल पुणे में पैंसठ साल के रिटायर्ड आर्मी पर्सन ने एफआईआर दर्ज कराई। कहानी शुरू होती है फरवरी से, जब लुटेरों ने बुजुर्ग से संपर्क किया। शुरुआत में उन्होंने पीड़ित को Money For Like का लालच दिया। तीसरे और चौथे हफ्ते से उन्हें बुजुर्ग को जाल में फंसाकर कुल 26 ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कराए। इस तरह स्कैम में फंसकर पीड़ित ने अपनी उम्र भर की कमाई गंवा दी। पुलिस ने बताया कि दो हफ्तों में पीड़ित से एक करोड़ से ज्यादा की ठगी हुई थी। ये सभी ट्रांजैक्शन एक दर्जन बैंक अकाउंट में हुए। पुलिस की माने तो शुरुआत में एक महिला ने मैसेज के जरिए बुजुर्ग से संपर्क किया था। उसने पार्ट टाइम एम्प्लॉयमेंट के नाम पर कांटेक्ट किया। महिला ने दावा किया था कि वो थाईलैंड से है और यूट्यूब वीडियोस पर एक लाइक के बदले पचास रुपए देगी। शुरुआत में उन्हें एक सौ पचास रुपए का वेलकम बोनस भी मिला। इसके बाद उन्हें एक फोन मैसेंजर ग्रुप में भी जोड़ा गया था, जिसका नाम एम्प्लॉय ट्राई ग्रो था। ग्रुप में ऐड होने के बाद कुछ लुटेरों ने अपना खेल शुरू कर दिया। बुजुर्ग से एक हजार रुपए की पेमेंट कराने के लिए कहा, जिससे उन्हें प्रीपेड टास्क मिले। ठगों ने टास्क पूरा होने के बाद उन्हें चौदह सौ अस्सी रुपए देने की बात कही। शुरुआत में भरोसा हासिल करने के लिए उन्होंने पीड़ित से तीन हजार रुपए तक लिए और चार हजार रुपए वापस किए। इसके बाद फ्रॉडर्स ने पीड़ित को एक वीआईपी ग्रुप में ऐड किया, जहां उन्हें बेहतर मौके मिलने का लालच दिया गया, जिसके बाद बुजुर्ग ठगों के जाल में फंस गया और अपने एक करोड़ से ज्यादा गंवा दिए। ये दोनों मामले सुनने के बाद आपको साफ-साफ अंदाजा हो गया होगा कि किस तरह ये डिजिटल लुटेरे लोगों को फंसाते हैं। और ये कोई सिर्फ दो मामले ही नहीं है, ऐसे ही कई मामले हाल ही में सामने आए हैं, जहां इसी तरह लाइक के बदले पैसे की बात की गई और फिर लाखों लूट लिए गए। वहीं जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, उसी तरीके से जालसाजों के जाल भी खतरनाक होते जा रहे हैं। लेकिन इन सब से बचने के लिए हमें सावधान रहना होगा और इस डिजिटल दुनिया में हर एक कदम सोच समझकर और फूंक फूंक कर रखना होगा। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh। धन्यवाद।